Hi guys welcome to my channel once again so friends market में Vivo company Vivo V29 series को लेकर आ रही है, जिसके अंदर आपको सबसे पहले Vivo V29e smartphone देखने को मिलेगा। दोस्तों, ये स्मार्टफ़ोन कंपनी का एक बढ़िया स्मार्टफ़ोन होने वाला है और इस स्मार्टफ़ोन की लॉन्चिंग से पहले ही इस स्मार्टफ़ोन की लगभग सभी कंफर्म स्पेसिफिकेशन और इस स्मार्टफ़ोन की एक ऑफिशियली टीजर वीडियो भी सामने आ चुकी है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी स्मार्टफ़ोन के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इस स्मार्टफ़ोन के लुक और इसके डिज़ाइन के साथ। तो दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि वीवो कंपनी की वी सीरीज़ के लगभग सभी स्मार्टफ़ोन कंपनी अलग अलग डिज़ाइन के साथ लॉन्च करती है। तो दोस्तों, इस बार भी इस स्मार्टफ़ोन का लुक और इसका डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया होने वाला है। इस स्मार्टफ़ोन के अंदर आपको सेंटर पंच होल कटआउट वाली नोच डिस्प्ले देखने को मिलेगी। इसके साथ ही इस स्मार्टफ़ोन के अंदर आपको ड्यूअल रियर कैमरा सेंसर देखने को मिल जाएँगे। हालाँकि दोस्तों, इस स्मार्टफ़ोन के बैक पैनल का डिज़ाइन अब की बार काफ़ी अट्रैक्टिव होने वाला है, जो कि दोस्तों आप वीडियो में देख भी सकते हैं। क्योंकि दोस्तों इस स्मार्टफ़ोन के बैक पैनल के ऊपर आपको अब की बार अलग सा स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ओवरऑल लुक और डिज़ाइन के मामले में स्मार्टफ़ोन काफ़ी बढ़िया है और इस स्मार्टफ़ोन के अंदर आपको मिलने वाले कलर वेरिएंट और भी ज़्यादा बढ़िया और अट्रैक्टिव लुक देते हैं। बाकी दोस्तों अगर इसके फीचर्स के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफ़ोन के अंदर आपको कंपनी अब की बार 6.78 इंच की full H D punch hole notch display provide कराने वाली है, जो कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश के सपोर्ट के साथ आएगी। और इस स्मार्टफ़ोन के अंदर आपको अब की बार एमोलेड पैनल देखने को मिलेगा। तो दोस्तों डिस्प्ले के मामले में स्मार्टफ़ोन काफ़ी बढ़िया होने वाला है। इस स्मार्टफ़ोन अंदर भी आपको कंपनी अब की बार फुल साइज़ की बड़ी डिस्प्ले प्रोवाइड कराने वाली है। और इसके साथ ही इस स्मार्टफ़ोन के अंदर आपको शायद इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाएगा। अगर दोस्तों बात की जाए स्मार्टफ़ोन के वेरिएंट के बारे में तो दोस्तों ये स्मार्टफ़ोन आपको मार्केट में आठ जीबी और बारह जीबी रैम के साथ देखने को मिलेगा, जिसके साथ आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी और दो सौ छप्पन जीबी इंटरनल स्टोरेज वाले वेरिएंट मिल जाएँगे। तो दोस्तों मार्केट में स्मार्टफ़ोन आपको दो अलग अलग वेरिएंट में देखने को मिल जाएगा। अगर दोस्तों इस स्मार्टफ़ोन की बैटरी के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफ़ोन के अंदर आपको अब की बार कंपनी 80 वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली पाँच हज़ार एमएएच की पावरफुल बैटरी प्रोवाइड करा सकती है। तो दोस्तों इस स्मार्टफ़ोन के अंदर आपको बैटरी और फास्ट चार्जर अब की बार काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों अब की बार आपको इसके अंदर 80 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। अगर दोस्तों इस स्मार्टफ़ोन के कैमरा सेंसर के बारे में बात करें तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि वीवो कंपनी के ज़्यादातर स्मार्टफ़ोन अपने कैमरा सेंसर के लिए ही जाने जाते हैं, क्योंकि दोस्तों इनके अंदर आपको कैमरा सेंसर काफ़ी बढ़िया मिलते हैं। तो दोस्तों Vivo company Vivo V twenty nine E smartphone के अंदर आपको अब की बार चौसठ मेगापिक्सल और आठ मेगापिक्सल का रियर कैमरा और पचास मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा प्रोवाइड कराने वाली है। तो दोस्तों कैमरे के मामले में स्मार्टफ़ोन नेक्स्ट लेवल होने वाला है। इस स्मार्टफ़ोन के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया कैमरा सेंसर देखने को मिलेंगे, जिससे आप इस स्मार्टफ़ोन से काफ़ी अच्छी वीडियो को कैप्चर कर सकते हैं और फ़ोटो आदि को शूट कर सकते हैं। इसके साथ ही स्मार्टफ़ोन के अंदर आपको सेल्फी कैमरा भी फिफ्टी मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा, जिससे आपकी सेल्फी और वीडियो कॉलिंग नेक्स्ट लेवल होने वाली है। तो दोस्तों इस स्मार्टफ़ोन के कैमरा सेंसर की तरफ़ आपको देखने की ज़रूरत नहीं होगी, इसके अंदर आपको कैमरा सेंसर बढ़िया ही देखने को मिलेंगे। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं इस स्मार्टफ़ोन के प्रोसेसर के बारे में। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के प्रोसेसर को लेकर अभी तक ज़्यादा जानकारी सामने नहीं आई है, क्योंकि दोस्तों कुछ लीक्स डिटेल की माने तो इस स्मार्टफोन के अंदर आपको स्नैपड्रैगन 480 का चिपसेट देखने को मिलेगा, लेकिन दोस्तों ये चिपसेट 5G चिपसेट नहीं है। अगर इस स्मार्टफोन कंपनी 5G वर्जन में लॉन्च करती है तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको शायद स्नैपड्रैगन 4 जी का चिपसेट देखने को मिल सकता है। बाकी दोस्तों जो भी हो इस स्मार्टफोन के अंदर आपको प्रोसेसर भी अच्छा ही देखने को मिलेगा, लेकिन दोस्तों इसके अंदर आपको पावरफुल प्रोसेसर बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला। बाकी दोस्तों आप इस स्मार्टफोन के अंदर कौन सा प्रोसेसर देखना पसंद करेंगे हमें कमेंट बॉक्स से कमेंट करके बता भी सकते हैं। अगर दोस्तों इस स्मार्टफोन के प्राइस के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन का प्राइस लगभग 25 से तीस हजार रुपए के बीच में होने वाला है। तो दोस्तों अगर इस स्मार्टफोन को कंपनी इतने प्राइस में लॉन्च करती है तो दोस्तों यह स्मार्टफोन कंपनी का एक बढ़िया स्मार्टफोन हो सकता है। बाकी दोस्तों यह स्मार्टफोन आपको आने वाली 23 अगस्त को मार्केट में देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको यह स्मार्टफोन कैसा लगा और आप इस स्मार्टफोन को लेकर कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और यदि आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।